Hi everyone, welcome to my channel. आज मैं बटर स्कॉच आइसक्रीम बनाने वाली हूँ, जो बहुत ही स्वादिष्ट बनेगी और मार्केट से भी बहुत ही ज़्यादा अच्छी आपके घर में आइसक्रीम बन के तैयार होगी, वो भी बहुत ही कम इंग्रेडिएंट से। इसमें कोई कंडेंस मिल्क वगैरह मैंने नहीं यूज़ किया है और आप यकीन मानिए ये मार्केट से भी अच्छी बन के तैयार होगी। कैरमल क्रंच भी हमने घर में बनाया है। तो वीडियो को ध्यान से देखिए और अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन भी प्रेस कर लीजिए ताकि आपको न्यू अपडेट्स मिलती रहें। तो यहाँ पर एक पैन में मैंने चीनी ले रखा है, एक कटोरी चीनी ले लिया है। कोई मेज़रमेंट की खास ज़रूरत नहीं है क्योंकि कैरमल क्रंच बहुत टेस्टी होती है, आप एक्स्ट्रा भी बना के घर में रख सकते हैं। तो एक कटोरी चीनी लिया है और इसको हमें मेल्ट करना है। तो यहाँ पे गैस के फ्लेम को हम हाई पे रखेंगे। जब चीनी मेल्ट हो जाएगी तो फिर बिल्कुल हम लो पे इसको पकाएंगे। अब देखिए चीनी मेल्ट हो गई है तो गैस के फ्लेम को हम लो पे कर लेंगे। अब चूंकि ये बटर स्कॉच है तो आप इसमें दो चम्मच बटर ऐड कर सकते हैं। मैंने इसमें घी ऐड किया है, इसीलिए घी एक चम्मच मैंने यहाँ पे ऐड कर लिया है। इससे जो क्रंच बनती है वो बहुत ही टेस्टी बनती है। तो जस्ट इसको थोड़ा सा और पकाना है हमें और इसमें आप काजू या बादाम या फिर मूंगफली कुछ भी इसके अंदर आप ऐड कर सकते हैं। हल्का सा रोस्ट कर लीजिए, फिर उसके बाद इसके अंदर ऐड कर लीजिए। मैंने दो बड़े चम्मच इसमें काजू काट करके उसको ऐड कर दिया है। और काजू या कोई भी ड्राई फ्रूट्स ऐड करने के बाद इसको पकाना नहीं है ज़्यादा, तो इसको फटाफट से आप किसी प्लेट में निकाल लीजिए। देखिए यहाँ पर मैंने प्लेट ले लिया है और इसके अंदर इसको डाल दूँगी और इसको सेट होने के लिए छोड़ दूँगी। आप छोटा प्लेट में रखिए ताकि ये पूरा का पूरा आराम से निकल जाता है और बच्चे इसे वैसे ही खा जाते हैं, ये बहुत टेस्टी बनता है। तो जब तक ये सेट हो रहा है तब तक हम बाकी की तैयारी कर लेते हैं। यहाँ पे मैंने फुल क्रीम दूध ले रखा है, हाफ के जी लिया है। marigold biscuit है, इसी से हम आज आइसक्रीम बनाने वाले हैं। दस के करीब आपको लेना है। बटर स्कॉच आइसक्रीम के लिए marigold biscuit बहुत ही अच्छा काम करता है क्योंकि इसका अपना कोई फ्लेवर नहीं होता। तो ये बटर स्कॉच बनाएंगे तो उस बटर स्कॉच आइसक्रीम का फ्लेवर आपको आएगा, आपको marigold biscuit का नहीं आएगा। अदरवाइज बिस्किट्स में अगर कोई फ्लेवर है तो वो अपना फ्लेवर ओवर पावर कर देती है। यहाँ पे जो चीनी है इसको भी हमें पीस लेना है और marigold biscuit जो है उसको भी हम पीस लेंगे। इससे आप चाहें तो चॉकलेट आइसक्रीम भी बना सकते हैं, बटर स्कॉच बना सकते हैं, आप वनीला आइसक्रीम भी बना सकते हैं। यहाँ पर आप देखिए हाफ के जी जो दूध है वो बॉयल करने के लिए रख दिया है। ध्यान देने वाली बात यह है कि पहले से जो दूध बॉयल है उसको आपको यूज नहीं करना है, क्योंकि दूध में पहले से मलाई आ जाएगी और वो आइसक्रीम के टेस्ट को बिगाड़ देगी। तो ऐसा बिल्कुल नहीं करना है। दूध को थोड़ा सा गाढ़ा होने देते हैं। दूसरे साइड पे हम बिस्किट के जो पाउडर हमने बना रखा है उसको हमें घोल लेना है।
एक कप नॉर्मल रूम टेम्परेचर पे मिल्क आपको ले लेना है और इससे बहुत ईजिली इसको थोड़ा थोड़ा दूध ऐड कीजिए और आराम से इसको मिक्स कर लेना है। तो इसी तरीके से थोड़ा थोड़ा दूध डाल करके ऐड करके इसको मिक्स करते जाइए, कोई लम्स भी ना रहे। आप बिस्किट का जो पाउडर है उसको छान के ले लीजिए और अच्छे से घोल लीजिए तो लम्स रहने के सवाल ही नहीं होती, फिर वो बहुत अच्छे से ये घुल जाता है। तो इस तरीके से आप बनाइए, बहुत स्वादिष्ट जो Butterscotch आइसक्रीम है वो बन के तैयार होती है। तो अब हमारा घोल भी तैयार है और चीनी को भी पीस के ले लिया है। तो चलिए हम बिस्किट का जो घोल है वो वापस हम इसमें दूध में अपने ऐड करते हैं। तो दूध में इसको ऐड करते जाना है, थोड़ा थोड़ा ऐड कीजिए, मिक्स करिए, फिर थोड़ा ऐड कीजिए। अच्छे से विस्कर से इसको चलाते रहना है ताकि ये अच्छे से मिक्स हो जाए, कोई लम्स नहीं बने। चीनी भी ऐड कर लिया है और इसको बिल्कुल अच्छे से चलाना है ताकि गैस ऑन है तो वो जले भी नहीं, ये भी ध्यान रखना है। और आपको चार से पाँच मिनट ही इसको बिल्कुल लो फ्लेम पे पकाना है। और आप देखिए ये गाढ़ा होना शुरू हो गया है। थोड़ा सा ठंडा होने के बाद भी गाढ़ा होगा। तो चलिए इसको ठंडा होने के लिए छोड़ देते हैं, गैस को बंद कर लिया है। अब ये देखिए आधे एक घंटे में ये आराम से ठंडा हो जाता है और ये इस टेक्सचर पे आ जाता है, आप देख सकते हैं। तो ये गाढ़ा भी हो चुका है। अब बारी आती है इसमें हमें बटर स्कॉच एसेंस डालने के। बटर स्कॉच आप एसेंस जो है, एक्सट्रैक्ट जो है, इसमें मिलाइए आधे चम्मच के करीब, और आप वनीला एसेंस भी मिला सकते हैं अगर आप चाहें तो मिला सकते हैं, अदरवाइज बटर स्कॉच एसेंस काफ़ी है। तो यहाँ पे मिक्स कर लिया अच्छे से, जो आइसक्रीम मिक्सचर है हमारा तैयार है। तो फिर इसको जमा लेते हैं हम। अभी जो है यहीं पे प्रोसेस है, जो क्रीमी सा आपका आइसक्रीम बनेगा वो कैसे बनेगा वो मैं दिखाती हूँ आपको। यहाँ पर देखिए इसमें मैंने एयर टाइट कंटेनर में जो मिक्सचर है उसको डाल लिया है और इसको आप एल्युमिनियम फॉइल से या फिर फूड रैपिंग प्लास्टिक आती है उससे रख सकते हैं। वो भी नहीं है तो भी कोई परेशानी नहीं है। आप दूध की जो पैकेट होती है उसको अच्छे से साफ़ कर लीजिए और उससे भी आप इसको ढक सकते हैं। बिल्कुल जो सरफेस है उसे टच करा देना है कि कोई भी आइस क्रिस्टल जो बने वो प्लास्टिक के ऊपर रहे, हमारे आइसक्रीम के अंदर आइस क्रिस्टल्स बिल्कुल ही नहीं जाने चाहिए। तो बस तीन से चार घंटे के लिए ही इसको रखेंगे। आप तीन घंटे ही रखिए, तीन घंटे में अच्छा सा ये जम जाता है। अब यहाँ पे कैरमल क्रंच भी हमारा सेट हो चुका है, तो इसको निकाल लेंगे और इसका टुकड़ा कर लेंगे। तो टुकड़ा करने के बाद फिर इसको आप किसी जिपलॉक बैग में या एल्युमिनियम फॉइल में रख के और इसको थोड़ा सा कूट लेना। आप मिक्सी में भी आप डाल सकते हैं, थोड़ा सा आधे मिनट के लिए उसको चलाना होगा। तो मैंने यहाँ पे फॉइल पे ले लिया है और इसको यहाँ पे देखिए मैं इसको कूट लूँगी। हल्का सा कूटने के बाद ये टुकड़ा अच्छा सा बन जाता है। तो इसी तरीके से हमारा कैरमल क्रंच बन के हो गया है तैयार। देखिए बहुत अच्छा है, ये बहुत टेस्टी होता है। तो अब देख लेते हैं हमारा आइसक्रीम भी। तीन घंटे हो गए हैं, मैं ती, तीन घंटे के बाद मैंने निकाल लिया है और तीन घंटे में ये सेट हो गया है। ये अभी आइसक्रीम बनी नहीं है, अभी इसका प्रोसेस है। देखिए ये इस तरीके से आपको मिलेगा, इसी टेक्सचर में आपको मिलना चाहिए। अब देखिए तो जब ऐसे हो जाए तो फिर हम इसे मिक्सी में डालेंगे और बिना मशीन, सिर्फ हमने घर में जो आराम से मिक्सी में डाल करके इसको बनाया है। तो मिक्सी में डालिए और यहाँ पे चार बड़े चम्मच मैंने मलाई लिया है। आप चाहें तो फ्रेश क्रीम या घर पे पड़ी मलाई, एक दिन की मलाई इसमें डाल सकते हैं। मिक्सी में ऑन ऑफ ऑन ऑफ करके थोड़े थोड़े देर पीसना है, फिर बंद करना है करके आपको ये जो हमारा मिक्सचर है, देखिए कितनी झाग आई है, कितनी अच्छी झाग आई है। इस तरीके से करके ही आपको ये अच्छा सा ये जो आप देख रहे हैं मिक्सचर ऐसा तैयार कर लेना है। और एयर टाइट कंटेनर मैंने सेम कंटेनर में वापस से डाल दिया है। यहाँ पर जो मेरा मिक्सचर बचा हुआ था इसका मैंने चॉकलेट आइसक्रीम बनाया, वो बहुत ही टेस्टी बनी है। वो भी रेसिपी मैं बहुत जल्द आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। तो इसके बाद हम कैरमल क्रंच जो है हमारा वो इसके ऊपर हम डाल लेंगे। आप देख सकते हैं क्रंच डलने के बाद भी आपको बहुत अच्छे से क्लियरली दिख रहा होगा कि जो आइसक्रीम मिक्सचर है हमारा वो बहुत ही क्रीमी बना हुआ है। तो आप इससे कुछ भी बनाइए, ये जो आपका बेस जो तैयार हो गया ना, इससे आप बटर स्कॉच, चॉकलेट भी बना सकते हैं, आप स्ट्रॉबेरी आइसक्रीम बना सकते हैं। बस थोड़ा थोड़ा वेरिएशन करना है और आपका ये सारा आइसक्रीम इस मिक्सचर से बन सकता है। ये ये एक बहुत अच्छा बेस है। तो अब यहाँ पे एल्युमिनियम फॉइल से मैंने इसको ढक दिया है। वही सेम सरफेस से टच करा देना है ताकि जो भी आइस क्रिस्टल बने वो सरफेस पे टच हो। तो दोनों ही मैंने यूज़ किया, प्लास्टिक भी और एल्युमिनियम फॉइल भी। तो ओवरनाइट इसको सेट होने के लिए रख देंगे और ओवरनाइट के बाद आपको इसको निकालना है। और ये देखिए इस, ये कितनी अच्छी हमारी आइसक्रीम बन के तैयार हो गई है। वाह, बहुत ही बेहतरीन, बहुत ही बेहतरीन। आप इसको टच करके देखिए, देखिए मैं यहाँ टच करके भी दिखा रही हूँ। चलिए इसको सर्व कर लेते हैं। ये कितने अच्छे से निकल रही है और कितनी अच्छी आइसक्रीम बनी है, ये आप देख के ही समझ सकते हैं। तो इसको बनाइए, ये बहुत ही अच्छी बनती है, बहुत टेस्टी बनती है। तो आप इसको ज़रूर बनाइए। और अगर आप चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए चैनल को, और आइसक्रीम कैसी बनी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए।